Hello friends, welcome to Taiyariopedia, जहां हम आपको कराते हैं Daily Current Affairs. तो आज है 25 April 2023। चलिए देखते हैं आज के कुछ इंपॉर्टेंट Current Affairs. चलिए देखते हैं सबसे पहला पॉइंट क्या बता रहे हैं। तो एप्स ने अबू धाबी में अपना पहला विदेशी कार्यालय खोला है, तो ये आपको ध्यान में रखना है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए देखते हैं next point, New York Senates confirm Roman Wilsons the state first black chief जज। तो न्यूयॉर्क की सीनेट ने किसको अपना पहला अश्वेत न्यायाधीश के रूप में नियुक्ति की है? तो रोमन विल्सन्स को अपना पहला अश्वेत न्यायाधीश के रूप में नियुक्ति कर दी है। इस, इनका नाम आपको ध्यान रखना है। चलिए देखते हैं next point, India's retain the third sports Unicom hub in 2023। तो भारत ने यूनिकॉम हब में अपना कौन से नंबर का रैंक हासिल कर लिया है? तो यह रैंक हासिल किया है, तीसरा स्थान इसने हासिल कर लिया है, तीसरा स्थान हासिल कर लिया है भारत ने यूनिकॉम हब के रूप में। चलिए देखते हैं कुछ next point, Delhi Capitals David Warner. David Warner ने क्या किया है? तो बहुत सारी आईपीएल में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले विदेशी कप्तान बने हैं। तो इनका नाम आपको ध्यान ध्यान में रखना है, कौन है? तो कौन में आईपीएल में सबसे ज़्यादा रन बनाया है जिसने, उनका नाम है डेविड वार्नर। ये किसके कप्तान है? तो दिल्ली कैपिटल के कप्तान है। चलिए देखते हैं next point, Zimbabwe cricketer Gary Ballance ने क्या कर लिया है? तो आपको ध्यान में रखना है कि ये क्रिकेटर जो है इन्होंने संन्यास सभी प्रारूपों से अब संन्यास की घोषणा कर दी है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट, जाप्पा इलेक्ट्रॉनिक ने गजेंद्र आर्य को प्रौद्योगिकी के वरिष्ठ उपाध्यक्ष के रूप में नियुक्त कर दिया है। तो जाप्पा इलेक्ट्रॉनिक ने गजेंद्र आर्य को, Gajendra Arya, Japfa Electronic appoints to Gajendra Arya as a senior VP of technology. चलिए देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट, एपी के गर्भवती यूक्रेन महिला की तस्वीर ने जीता world press photo award. World press photo award किसने जीता है? तो आपको इनका नाम ध्यान रखना है, यूक्रेन की गर्भवती महिला ने जीता है यह अवार्ड। यूक्रेन की जो गर्भवती महिला है उस, उन्होंने ये वर्ल्ड प्रेस फोटो अवार्ड जीता है। चलिए देखते हैं next point, Karnataka bags national award for the Fasal Bima Yojana. फसल बीमा योजना के लिए कर्नाटक को कौन सा पुरस्कार मिला है? तो ये कर्नाटक को राष्ट्रीय पुरस्कार मिला है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट, फसल बीमा योजना के लिए किसको मिला है यह राष्ट्रीय पुरस्कार? तो कर्नाटक को यह राष्ट्रीय पुरस्कार मिला है। चलिए देखते हैं the mother of Landsat से विख्यात वर्जीनिया नॉरवुड का निधन हो गया है। तो ये क्या थी? तो नॉरवुड, नॉरवुड के नाम से जाने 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 वाली ये वर्जीनिया नॉरवुड का निधन हो गया है। The mother of Landsat के नाम से विख्यात थी ये। तो ये, यह बहुत ही इंपॉर्टेंट Current Affairs आपको ध्यान रखना है। यूएन चाइनीज लैंग्वेज डे आज कौन से संयुक्त राज्य चीनी भाषा दिवस कब मनाया गया? तो यह 20 अप्रैल को मनाया गया, ये भी आपको ध्यान में रखना है। चीनी भाषा दिवस के मैंने आपको बहुत ही ब्रीफ में इसको एक्सप्लेन किया था, तो यह आपको ध्यान में रखना है। चलिए देखते हैं next point, Himachal Pradesh अज्ञात शवों का डीएनए डेटाबेस रखने वाला भारत का पहला राज्य बना है। तो जितने भी अज्ञात शव थे जिनके बारे में कोई जानकारी नहीं मिली या डीएनए के माध्यम से उसके सारे डेटाबेस को इसने कलेक्ट कर लिया है, यह ऐसा करने वाला यह भारत का पहला राज्य बन गया है। चलिए देखते हैं next point, Kerala government launch one panchayat one playground to revive sports culture. Kerala की सरकार ने क्या किया है, तो ये आपको बहुत ध्यान में रखना है। एक पंचायत एक मैदान का कार्यक्रम किसने शुरू किया है, कौन से राज्य ने, तो यह केरल राज्य ने शुरू कर दिया है, एक पंचायत और एक खेल का मैदान। चलिए देखते हैं बेंगलुरु में क्या है। चलिए कुछ और पॉइंट पे डिस्कस कर लेते हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है आज के कुछ पॉइंट्स में। बेंगलुरु में अद्भुत सौर्य घटना हुई है। सौर्य घटना शून्य छाया दिवस, यह आपको बहुत ही ध्यान में रखना। चलिए इसके बारे में आपको बता दिया जाए, जो कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं हम उनको आपको ब्रीफ में डिस्कस कर देते हैं। चलिए, मंगलवार 25 अप्रैल को भारत के तकनीकी हब बेंगलुरु में अद्भुत खगोलीय घटना जीरो शैडो डे का साक्षी बनने वाला दे यह बन गया है। बेंगलुरु में यह घटना की गई है, आयोजित हुई है। इस घटना के दौरान सूर्य की स्थिति सीधे ऊपर के तट पर होने के कारण शहर में कोई भी लंबवत वस्तु छाया नहीं डलेगी। यह घटना बारह बज के सत्रह अपराह्न के आसपास होने की उम्मीद है। इसकी अवधि थोड़ी सी होगी। भारतीय तंत्रज्ञान समाज एएसआई ने इस घटना का अध्ययन करने के लिए बेंगलुरु के कोरमंगला में स्थित भारतीय खगोल संस्थान आईआईए में इसकी व्यवस्था की है, जबकि शहर के नागरिक भी इसे देखने के लिए तैयार हो गए हैं। तो यह बहुत ही खगोलीय घटना, बहुत ही सुंदर घटना है। यह 25 अप्रैल को यह जीरो शैडो डे के रूप में मनाया जाता है और इसको आपको ध्यान में रखना है। ये शून्य छाया दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट, विश्व मलेरिया दिवस। विश्व मलेरिया दिवस यह कब मनाया गया? तो 25 अप्रैल को मिला मनाया गया। यह क्यों मनाया जाता है ये भी ध्यान में देख लेते हैं थोड़ा सा। इस दिन का क्या उद्देश्य है? ऐसी मलेरिया जैसी घातक बीमारी का नियंत्रण करना ही इसका उद्देश्य है। भारत में हजार लोग ऐसे हैं जो मच्छर से होने वाली बीमारियों का शिकार होते हैं, जिनमें से एक मल, मलेरिया भी है। मलेरिया एक ऐसी जानलेवा बीमारी है जो संक्रमित मच्छरों के काटने से होती है। या कि कौन से मच्छर को काटने से? तो मादा एनाफिलिस मच्छर अपनी लार में प्लाज्मोडियम परजीवी फैलाते हैं जो मलेरिया का कारण बनता है। हालांकि इस बीमारी का बचाव और इलाज दोनों संभव है। दुनिया के कई देश इस पर लगातार काम कर रहे हैं, इसलिए यह 25 अप्रैल को मलेरिया विश्व मलेरिया दिवस के रूप में घोषित कर दिया गया है। माड़ा बना भारत का पहला भारतीय गांव। भारतीय गांव जाने क्या है वाइब्रेट की ग्रामीण कार्यक्रम, इसमें क्या है? तो माड़ा गांव उत्तराखंड में है। कहाँ है यह? उत्तराखंड में, जिसे पहले भारत का अंतिम गांव माना जाता था। यह भारत का अंतिम गांव है। अब यह भारत का भारतीय पहला गांव के रूप में इसको मान्यता प्राप्त हो जाएगी। सीमा सड़क बीआरओ ने सीमा गांव के प्रवेश द्वार पर संकेत बॉर्डर बोर्ड लगाकर माणा को अपडेटेड स्थिति घोषित कर दी है। इस फैसले के पीछे मोदी ने क्या किया है? मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी के दावे का समर्थन किया है। माणा देश का पहला गांव है और सभी गांवों को ऐसी मान्यता देना चाहिए। पिछले वर्ष अक्टूबर में माणा का दौरा करने के करने वाले प्रधानमंत्री ने ऐसा कहा। क्या कहा उन्होंने आपको बता बता देते हैं कि देश की सीमाओं के अंत में देखा जाने वाला अब देश की समृद्धि की शुरुआत के रूप में देखा जाएगा। यह सबसे अंत में माना जाता था, यह भारत के देश का सबसे अंतिम गांव था, लेकिन अब इसको सबसे प्रथम, यह आपको ध्यान रखना है ये कहाँ है और माणा कहाँ पे है। और आपको यह भी ध्यान रखना है कि इसको अब उत्तराखंड में आता है, तो सबसे पहले ये ध्यान रखना है और इसको किस तारीख से इसकी घोषणा कर दी गई है वो भी आपको ध्यान में रखना है। चलिए देखते हैं और आज के Current Affairs में क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। अंतर्राष्ट्रीय प्रतिनिधि दिवस भी आज ही के दिन मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय प्रतिनिधि दिवस कब मनाया जाता है? तो 25 अप्रैल को हर साल। यह क्यों मनाया जाता है, प्रतिनिधि दिवस क्यों मनाया जाता है, चलिए देख लेते हैं। यह दिन संयुक्त राष्ट्र में सदस्य राज्यों के प्रतिनिधियों और उनके कार्यक्रमों के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए यह कार्यक्रम मनाया जाता है। प्रतिनिधि संयुक्त राष्ट्र महासभा और अन्य बारह जैसे संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में अपने देश की ओर से बोलते हैं और वोट देते हैं, जब तक कि कोई उच्च रैंकिंग राजनेता वहाँ पे मौजूद ना हो। तो यह भी इसी वजह से यह मनाया जाता है। प्रतिनिधियों को उनकी संबंधित सरकारों द्वारा चुना जाता है। नतीजन वे सरकार के सर्वोत्तम हित कार्य करते हैं जिनके लिए वे काम करते हैं। तो यह बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यह आपको ध्यान रखना है। अंतर्राष्ट्रीय विश्व प्रतिनिधि दिवस कब मनाया जाता है? तो यह पच्चीस अप्रैल को मनाया जाता है। यह थे आज के कुछ इंपॉर्टेंट Current Affairs जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आशा है कि आपको हमारा प्रयास पसंद आया होगा। यदि आपको कोई क्वेरी है तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर या हमारे कमेंट बॉक्स में लिखकर हमें बता सकते हैं। और हमारे आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और हमारे कुछ जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हम इसको भेज रहे हैं यह आप डेली के डेली रिवाइज़ कीजिए, इसमें ज़्यादा समय लगेगा नहीं, क्योंकि इससे बहुत से ज़्यादा बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आने की संभावना है। तो आप इसे रिवाइज़ करते रहिए। धन्यवाद।